हेलो स्टूडेंट्स, मैं देवेश कुमार अपने यूट्यूब चैनल Vats Gurukul में आपका स्वागत करता हूँ। आज हम वाटर सप्लाई सिस्टम का अगला पार्ट करने वाले हैं, प्लम्बिंग सर्विसेज सब्जेक्ट का। तो हमने लास्ट जो लेक्चर था, लास्ट वीडियो था, उसमें वाटर डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में पढ़ा था, तो उसके आगे हम देखेंगे। लेआउट किया था, dead end system, grid iron system, ring iron system और रेडियल सिस्टम। तो इसके बारे में डिटेल्स में देखा था, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, अगर आपने नहीं देखा है तो देख लीजिए लास्ट वीडियो। इसके बाद एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक है डिस्ट्रीब्यूशन Reservoir. तो हमने वाटर सप्लाई सिस्टम के बारे में शुरू से पढ़ा है कि सोर्सेस क्या-क्या हो सकते हैं, सोर्सेस के बारे में पढ़ा, क्या उसमें से मतलब क्वालिटी क्वांटिटी वाइज हमने कंपेयर किया। उसके बाद फिर यहाँ पे प्लम्बिंग सर्विसेज में ट्रीटमेंट पार्ट की उतनी ज़रूरत नहीं होती है, बट उसका नेक्स्ट स्टेप ट्रीटमेंट का होता है कि वाटर को ट्रीटमेंट कैसे करना है। उसके बाद ट्रीटमेंट के बाद का पार्ट होता है डिस्ट्रीब्यूशन। तो डिस्ट्रीब्यूशन में इम्पोर्टेंट है कि पाइपलाइंस कैसे करके हम फिर डिस्ट्रीब्यूट का पार्ट देखेंगे कि कौन कौन से सिस्टम होते हैं, कि मतलब इंटरमीडिएट टाइप का या फिर ये, फिर उसके बाद हम लेआउट के बारे में देखेंगे कि लेआउट के बारे में देखे थे कि लेआउट किस तरह से हम डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं। अब हम एक और इम्पोर्टेंट टॉपिक है डिस्ट्रीब्यूशन Reservoir, उसके बारे में देखेंगे। डिस्ट्रीब्यूशन Reservoir की ज़रूरत इसलिए पड़ जाती है कि कई जगह मान लीजिए वाटर की शॉर्टेज हो जाती है कि कंटिन्यूअस हम सप्लाई नहीं दे सकते, इंटरमिटेंट टाइप में या फिर कंटिन्यूअस टाइप में भी। मान लीजिए हम 24 घंटे का सप्लाई दे रहे हैं और वाटर का सप्लाई मतलब जो पीछे ट्रीटमेंट प्लांट से है वो नहीं आ रहा है कि मतलब हॉट सीजन में, गर्मी के सीजन में या फिर किसी भी वजह से, या मान लीजिए ट्रीटमेंट का ट्रीटमेंट प्लांट पे कोई कंस्ट्रक्शन चल रहा है या फिर कोई मेंटेनेंस का काम चल रहा है या कोई मेन पाइपलाइन में मेंटेनेंस का काम चल रहा है, तो फिर उस टाइम पे वाटर की सप्लाई पूरी नहीं हो पाती है। और भी कई रीजंस हैं और हॉट सीजन में भी उतना वाटर का सप्लाई नहीं हो पाता है, तो हमें स्टोरेज में रखने के लिए कुछ एक Reservoir टाइप का बनाना पड़ता है। तो इसी को कहते हैं डिस्ट्रीब्यूशन Reservoir, कि वहाँ पे हम कुछ एक क्वांटिटी में एक बड़ा सा Reservoir बनाते हैं जिसमें वाटर को स्टोर करके रखते हैं और उस सप्लाई का जितना बड़ा Reservoir है उस हिसाब से एरिया वाइज और Reservoir वाइज कितना क्वांटिटी रखना है। तो मान लीजिए दो दिन, तीन दिन या पाँच दिन का हमारे पास स्टोरेज होता है। अगर सप्लाई पीछे से ना भी आए तो हम स्टोर करके इतना स्टोरेज में वाटर होता है, क्वांटिटी होता है कि हम इजीली हम उसको सप्लाई कर सकते हैं। तो इसके बारे में देखते हैं, क्या रीडिंग कर देते हैं क्या है।
Clear water reservoir are constructed for filtered water until it is pumped into service reservoir और डिस्ट्रीब्यूशन Reservoir. एक क्लियर वाटर Reservoir कंस्ट्रक्टेड करते हैं फिल्टर्ड वाटर को, जैसे ट्रीटमेंट प्लांट से जब वाटर ट्रीट हो जा रहा है तो फिर उसको हम एक जगह रिजर्व करके रखते हैं और उसके बाद फिर हम उसको डिस्ट्रीब्यूशन Reservoir तक भेज देते हैं पंपिंग के द्वारा। They should have a capacity to store filtered water corresponding to 15 to 20 hours average daily flow. कम से कम 15 से 20 आवर्स का डेली जो फ्लो है वाटर का, उतना कम से कम उसको स्टोर करके रखना है। These are also known as service reservoir and are mainly provided for storing the treated water for supplying water to the town or city. इसको सर्विस Reservoir के भी नाम से जानते हैं और इसको स्टोर करते हैं कि कौन सा वाटर स्टोर करते हैं, तो ट्रीटमेंट किया हुआ वाटर, उसको ट्रीटेड वाटर बोलते हैं। तो ट्रीटमेंट किया हुआ वाटर को स्टोर करके रखते हैं और फाइनली उसको सप्लाई करने के लिए टाउन हो, सिटी हो, विलेज हो, तो उसको स्टोर करके हम ये भेजने के लिए हम रखते हैं। These reservoirs are also provided for meeting the water demand during fires, breakdown of pumps, repair etc. तो ये वाटर Reservoir कभी-कभी मान लीजिए फायरिंग का कंडीशन आ गया, बहुत आग लग गया, या फिर कभी भी ब्रेकडाउन हो गया पंप का, या कोई मेंटेनेंस वर्क, रिपेयर वर्क चल रहा है, तो उसमें ये बहुत काम करता है। कुछ पॉइंट्स दिए गए हैं। The reservoirs absorb the hourly fluctuations in the water demand. जैसा मैंने बताया कि हर टाइम हम वाटर का सप्लाई नहीं दे पाते हैं जितना रिक्वायरमेंट है, कभी कम हो गया, कभी नहीं दे पा रहे हैं किसी भी रीज़न से, रिपेयर वर्क के कारण या किसी भी कारण से। तो ये फ्लक्चुएशंस जो हो रहा है कि कभी आ रहा है कभी नहीं आ रहा है, अगर हमारे पास स्टॉक में Reservoir है तो हम पीछे से आए या नहीं आए हम आगे फॉरवर्ड कर सकते हैं, डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं टाइम टू टाइम। कुछ पॉइंट है। The reservoir absorb fluctuations in the water demand to store the water, uh, treated water till it is distributed to the city. इसका मेन फंक्शन क्या है डिस्ट्रीब्यूशन Reservoir का, कि स्टोर करना ट्रीटेड वाटर को जब तक कि उसको डिस्ट्रीब्यूट ना कर दिया जाए। मैं यहाँ पे पेन सेलेक्ट कर लेता हूँ। सेकेंड पॉइंट है to maintain the constant pressure in the distribution main, because when the pressure in the pipelines decreases due to increase in demand at peak hours, the extra demand of water is fed by these reservoir and the pumps continue their work at constant speed. तो इसको, इसका एक और मेन फंक्शन है कि कांस्टेंट प्रेशर को मेंटेन रखने के लिए, क्योंकि कभी-कभी एक्स्ट्रा डिमांड अगर आ जाता है प्रेशर पाइपलाइन में, आ, क्योंकि पीक टाइम पे बहुत ज़्यादा डिमांड होता है तो बहुत ज़्यादा प्रेशर आ जाता है, तो इसको कांस्टेंट प्रेशर को मेंटेन रखा जा सकता है।
थर्ड पॉइंट है to absorb the hourly variation in the water demand and thus allowing the treatment units and pumps to work at the average constant rate. तो जो आवरली वेरिएशन होता है वाटर डिमांड का, आप पढ़ चुके हो वाटर डिमांड के टाइम में कि आवरली मतलब पीक आवर्स कुछ होता है, जैसे सुबह के आठ बजे से दस बजे तक और इवनिंग के छः बजे से आठ बजे तक या पाँच बजे से सात बजे तक। तो ये सब पीक आवर्स होते हैं क्योंकि सुबह के टाइम में सबको उठ के वॉशरूम जाना है, बाथरूम का वर्क है, उसके बाद फिर किचन्स में खाना बनाया जाएगा, तो बच्चे हैं चाहे जो भी ऑफिस के स्टाफ है, तो सबको ये ज़रूरत होते हैं। तो सुबह के टाइम में पीक आवर्स है, तो ये जो वेरिएशन होता है वाटर डिमांड को, इसको फुलफिल किया जा सकता है क्योंकि हमारे पास रिजर्व में वाटर होता है तो हम उस टाइम पे ज़्यादा सप्लाई करके उसको फुलफिल कर सकते हैं। अदरवाइज़ क्या होगा कि अगर मान लो सुबह के टाइम में नहीं सप्लाई मिल रहा है तो फिर हम उस टाइम पे सप्लाई नहीं दे पाएँगे और पब्लिक के लिए ये प्रॉब्लम क्रिएट होगा। एवरेज कांस्टेंट रेट से हम सप्लाई कर पाते हैं। This will reduce the running maintenance operation cost of treatment unit as well as also improve the efficiency. इससे क्या होता है कि maintenance cost, running maintenance cost जो है वो रिड्यूस होता है और एफिशिएंसी भी बेहतर होता है, क्योंकि उस टाइम पे बहुत ज़्यादा पीक टाइम होता है और पीक टाइम पे हमें बहुत ज़्यादा सप्लाई देना पड़ेगा तो एफिशिएंसी पे इफेक्ट आ सकता है। By providing distribution reservoir, the pumping of water in shift is possible uh, because treated water will continuously flow in these reservoir. तो ट्रीटेड वाटर क्या होता है कि कंटिन्यूअसली Reservoir में आते रहता है और डिस्ट्रीब्यूशन Reservoir में क्या होता है कि पंपिंग शिफ्टिंग में है पॉसिबल कर सकते हैं। Generally distribution reservoir are located near the central portion of the distribution area. It is always better to construct them on high ground of the city or such places where it can be constructed economically. तो ये जनरली सेंट्रल पॉइंट पे बनाया जाता है कि उससे चारों तरफ से डिस्ट्रीब्यूशन Reservoir बराबर ये कर में हम डिस्ट्रीब्यूट कर सके वाटर को, और जनरली हाई ग्राउंड पे बनाते हैं जिससे कि कम से कम हमें मेंटेनेंस कॉस्ट पे इजली हम ये कर पाए। हमने पढ़ा भी था कि अगर हम मिडिल पॉइंट पे ऐसे सेंट्रल ये करें तो साइड चारों तरफ में हम रेडियल सिस्टम में देखे थे, एक बार मैं फिर से रिव्यू कर देता हूँ। यहाँ पे हमने देखा था ये रेडियल सिस्टम है, यहाँ पे वाटर डिस्ट्रीब्यूशन लगा है और चारों तरफ से यहाँ वाटर को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया। इसी तरह से यहाँ पे भी एक डिस्ट्रीब्यूशन Reservoir लगा है, यहाँ पे एक डिस्ट्रीब्यूशन Reservoir लगा है, यहाँ पे भी एक डिस्ट्रीब्यूशन। तो ये पूरा एरिया कवर कर लेता है एक डिस्ट्रीब्यूशन Reservoir. तो चार डिस्ट्रीब्यूशन Reservoir को हम इंस्टॉल करके एक पूरा अच्छा खासा एरिया हम कवर कर सकते हैं। अब आते हैं हम इसके टाइप्स पे।
The service reservoir may be of two types, service reservoirs, surface reservoirs और एलिवेटेड रिजर्वर्स। पहला टाइप है surface reservoir. They are constructed at the ground level or below ground level and known as service reservoir. A surface reservoir may be a earth reservoir or underground reservoir. अब सरफेस Reservoir का भी दो टाइप है, अंडरग्राउंड Reservoir भी हो सकता है और अर्थ Reservoir. मतलब अर्थ लेवल पे है अगर वो Reservoir तो अर्थ Reservoir हो जाएगा, और अर्थ के नीचे है अंडरग्राउंड है तो अंडरग्राउंड Reservoir के कैटेगरी में आ जाएगा। और एलिवेटेड Reservoir क्या है कि कुछ हाइट पे है, ग्राउंड से कुछ ज़्यादा ऊपर है। अर्थ Reservoir के बारे में देखते हैं। It is used when large quantity of water is to be stored before treatment. Treatment के पहले बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में वाटर को अगर हमें स्टोर करना हो, और ये जो Reservoir है ये सिर्फ डिस्ट्रीब्यूशन के टाइम पे नहीं यूज है, इसका यूज ट्रीटमेंट के पहले भी हम करते हैं, मतलब इसका कंस्ट्रक्शन हम पहले भी करते हैं, क्योंकि जो हम सोर्स ऑफ वाटर मान लो बहुत दूर पे है, एक रिवर है हमारा सोर्स ऑफ वाटर, या कोई फिर लेक है जहाँ से हमको वाटर का सप्लाई करना है, तो हमें पहले उसको जितना हमको ट्रीटमेंट की ज़रूरत है तो उसको रिजर्व करके रखते हैं, पंप के द्वारा हम ले आते हैं, पाइप्स और पंप के द्वारा हम रिजर्व करके रखते हैं, फिर वहाँ से फिर ट्रीटमेंट प्लांट को सप्लाई करते हैं। तो वहाँ पे भी कंस्ट्रक्शन की ज़रूरत है, और बाद में जब डिस्ट्रीब्यूशन के टाइम है तो वहाँ पे भी ट्रीटमेंट, दोनों में वाटर की क्वालिटी में फ़र्क होता है। जो पहले ट्रीटमेंट के पहले होता है वो डायरेक्ट सोर्स ऑफ वाटर से जो लिया गया वाटर है, मतलब नॉर्मल वाटर है, रॉ वाटर जिसको बोलते हैं, तो ऐसा वाटर को रखते हैं, और बाद में जो सप्लाई के टाइम में करते हैं वो ट्रीटमेंट किया हुआ वाटर है। तो ये मेनली जब ट्रीटमेंट के पहले जब ज़रूरत है तो बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में वाटर की रखने की ज़रूरत है, तो वहाँ पे अर्थ Reservoir का यूज करते हैं। The reservoir is constructed by evacuating the ground to the required depth below the natural surface. The evacuated soil is used for making the embankment to the desired height above the ground level. A core wall is provided in the embankment to make the reservoir impervious as shown in the figure. The sides of reservoir are lined to avoid leakage of the water. तो इस तरह का एक वाल का कंस्ट्रक्शन किया जाता है। ये सरफेस, ये वाला सरफेस है, और यहाँ पे वाल का कंस्ट्रक्शन करके एक Reservoir बना दिया गया है और यहाँ पे वाटर को स्टोर कर दिया गया है। कुछ फ्री बोर्ड, मतलब फ्री बोर्ड यहाँ पे वाटर को हम कलेक्ट कर सकते हैं जब ज़रूरत हो, और यहाँ पे वाल का एक कंस्ट्रक्शन देने के लिए प्रोवाइड कर दिया जाता है। तो ये था, मतलब अर्थ सरफेस के अलोंग ही बना दिया गया है, ज़रा सा उसको कटिंग करके उसके बाद उसको, मतलब अर्थ सरफेस के नीचे नहीं है और ना ऊपर है, तो साथ में जैसे पॉन्ड होता है तो ये समझ लो एक तरह से मैन मेड पॉन्ड है, क्यों वॉल्स बना के हमने उसको घेर दिया और एक मैन मेड पॉन्ड बना दिया।
आगे देखते हैं underground reservoir. These reservoir are rectangular in shape constructed with the masonry और आरसीसी, आरसीसी और मेसनरी से एक रेक्टेंगुलर शेप का टैंक बना देते हैं। The sizes of tank depend upon the amount of water to be stored. जितना स्टोर वाटर की ज़रूरत है, जितना क्वांटिटी है, उस पर साइज टैंक का डिपेंड करता है। The position of W I should be kept in mind. और वाटर लेवल डब्ल्यू आई नहीं है, डब्ल्यू एल है। वाटर लेवल का पोजीशन हम उसको माइंड में रखेंगे, उसके हिसाब से बनाएँगे। The side walls should be strong enough to take up the earth pressure when the reservoir is empty. तो साइड वॉल जो है वो स्ट्रॉन्ग इनफ भी रखेंगे, क्योंकि ये अंडरग्राउंड बना रहे हैं तो अर्थ प्रेशर के कारण क्या होगा कि जब वो वाटर फिल है तब तो ठीक है, अंदर के तरफ से वाटर के तरफ से भी प्रेशर आ रहा है और ग्राउंड से भी, जो अर्थ से भी प्रेशर आ रहा है। लेकिन जब वाटर फिल नहीं है, एम्प्टी है पूरी तरह से, तब तो सिर्फ बाहर से प्रेशर आएगा, अर्थ का प्रेशर आएगा, अंडर, अंदर से कोई भी प्रेशर नहीं होगा क्योंकि वो खाली पड़ा हुआ है, एम्प्टी है। तो इसके लिए हम साइड, जो साइड वॉल्स बनाएँगे, चाहे वो आरसीसी का हो या फिर मैसनरी का हो, उसको स्ट्रॉन्ग इनफ बनाएँगे। इतना स्ट्रॉन्ग बनाना होगा कि वो अर्थ के, अ, प्रेशर को सह सके। आगे देखते हैं, बहुत ज़्यादा इस पर ये नहीं करके नेक्स्ट पेज में ये इस तरह का एक अर्थ लेवल ये है और नीचे एक रेक्टेंगुलर टैंक बनाया गया है। यहाँ एक आरसीसी चैम्बर है, इस तरह का एक चैम्बर है और यहाँ पे टैंक में वाटर है। वहाँ पे ये कुछ कॉलम्स दिए गए हैं सपोर्ट के लिए और आर मतलब पूरा वाटर को स्टोर कर सकते हैं। वेंटिलेशन के लिए भी एक वेंट पाइप दिया गया है और वाटर कंट्रोलिंग वाल्व भी दिया गया है। जब ज़रूरत हो तो हम वाटर को कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ से वाटर को मतलब इसमें इन पॉइंट दिया गया है और ये आउट पॉइंट दिया गया है, एक वाल्व लगा दिया गया है दोनों में। तो यहाँ जब ज़रूरत पड़े तो हम वहाँ से वाटर को ले जा सकते हैं, ट्रीटमेंट प्लांट के लिए हम सप्लाई कर सकते हैं, या फिर अगर हमें ये डिस्ट्रीब्यूशन Reservoir में यूज करते हैं तो डिस्ट्रीब्यूशन के लिए भी हम सप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद आते हैं एलिवेटेड Reservoir पे। The reservoir constructed overhead ab-, above the ground surface to distribute water to by gravity flow are called elevated reservoir. They are constructed in the distribution area where high ground is not av-, available. The reduce the cost of pumping water. तो एलिवेटेड Reservoir कहाँ पे करते हैं? जहाँ ओवरहेड कंस्ट्रक्शन हम कर देते हैं Reservoir का और ग्राउंड सरफेस के ऊपर डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए, जहाँ पे ग्रेविटी फ्लो इजीली हम पॉसिबल है। तो इसमें भी दो तरह के एलिवेटर होते हैं।
ये जो है एक नॉर्मल तरीका का आप देखते होगे, इस तरह का टैंक यहाँ पे दिया नहीं गया है, देना चाहिए था। तो एक इस तरह का टैंक हम ओवरहेड टैंक इसको बोलते हैं या एलिवेटेड Reservoir भी बोलते हैं। यहाँ पंप के मदद से ये एक टैंक रेक्टेंगुलर शेप का हो या फिर और कोई शेप, नॉर्मली रेक्टेंगुलर शेप का ही होता है या फिर सर्कुलर भी, सिलेंड्रिकल शेप का भी हो सकता है। तो यहाँ पे वाटर को स्टोर किया जाता है, यहाँ पंप के द्वारा ऊपर को एलिवेट करके ऊपर करके। और ये क्या होता है, इतना हाइट मेंटेन करते हैं कि सिटी का कोई भी मैक्सिमम, मान लो ये सिटी का कोई भी टाउन है या सिटी का है जिसमें दस फ्लोर, पंद्रह फ्लोर, बीस फ्लोर का हाइट का बिल्डिंग्स है मैक्सिमम हाइट, तो इसका क्या होगा कि वाटर लेवल जो है ये इतना तक, मान लो ये मिनिमम पोजीशन पे भी है तो इतना मेंटेन करेगा प्रेशर। तो इतने हाइट का, इससे ज़्यादा हाइट का अगर कोई बिल्डिंग है तो फिर यहीं तक पहुंचा पाएगा। तो ये जो Reservoir हम कंस्ट्रक्ट करेंगे तो इसका हाइट जो है वो उस एरिया का, उस टाउन के मैक्सिमम जो हाइट है उससे ज़्यादा होगा। सपोज करो ये एक टाउन का मैक्सिमम, ये कुछ बड़े बड़े बिल्डिंग्स हैं और यहाँ पे हमने एलिवेटेड Reservoir बना रखा है। तो क्या होगा इसका जो ये यहाँ से हमने पंप के द्वारा वाटर का सप्लाई किया इसमें स्टोर करने के लिए, यहाँ पर स्टोर है और यहाँ पे फिर पंप के पंप की ज़रूरत नहीं है, ग्रेविटी फ्लो से ही वाटर का सप्लाई होगा और फिर हमने डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। तो यहाँ का इसका जो प्रेशर होगा ये इतना तक होगा, तो किसी भी इस इतने हाइट के कोई भी बिल्डिंग तक ईजिली, मतलब अपर फ्लोर तक, ग्राउंड फ्लोर तक तो पहुँच ही जाएगा ईजिली, अपर फ्लोर तक आराम से वाटर का सप्लाई हो सकता है क्योंकि इतना ज़्यादा प्रेशर होगा कि ऊपर पानी भी आ जाएगा। तो एक ये टाइप का होता है और दूसरा टाइप ये होता है कि ये नीचे से ही ओवरहेड इस तरह का कुछ टैंक होता है, इसमें स्टोरेज कैपेसिटी बहुत ज़्यादा होता है, जैसे इस तरह का ही नीचे से ही टैंक लगा हो और यहाँ पे पाइप इन पाइप हो और यहाँ पे फिर नीचे साइड आउट पाइप हो। तो क्या होगा कि यहाँ से इतना स्टोरेज कैपेसिटी बहुत ज़्यादा है, बट इसमें क्या है कि डिपेंड करेगा कि कितना पानी भरा हुआ। अगर यहाँ तक पानी भरा हुआ है तो यहाँ तक का प्रेशर मेंटेन करेगा, लास्ट स्टेज में पानी नीचे के साइड है तो प्रेशर बहुत कम हो जाएगा, तो हमें पता नहीं चलेगा। फिर इसको मेंटेन बार बार देखना पड़ेगा कि एक हाइट तक हमें वाटर को रखना पड़ेगा, इतने हाइट तक वाटर को रखना पड़ेगा। तो बेटर जो ज़्यादातर आप देख भी पाते होगे सिटीज़ में वो इस तरह का, या सिटीज़ में, गाँव में, विलेज में, ये सब तरीके के एलिवेटेड पाइप से Reservoir लगाए जाते हैं।
The type of tank are RCC tank भी हो सकता है, जीआई टैंक भी हो सकता है, एचडीपीई टैंक्स भी हो जाता है। Elevated storage Reservoir बहुत ज़्यादा इसमें डिटेल्स में नहीं दिया गया है। RCC tanks are very popular because they have long life, require very little maintenance and have good appearance. तो जनरली आरसीसी टाइप के ही टैंक बनाए जाते हैं। दूसरा है GI tanks, galvanized iron tank are generally rectangular or square in shape. Nowadays, GI tanks are not preferred because their life in short are subject to corrosion and are also maintenance cost is high. क्योंकि आयरन में अगर हम वाटर का टैंक बनाते हैं तो वो उसका लाइफ बहुत ज़्यादा नहीं है, क्योंकि कोरोशन के कारण ये धीरे-धीरे ख़राब होना शुरू हो जाता है। उसके बाद एक और है, nowadays HDPE tanks are very popular for for storing less quantity of water and therefore useful for, uh, residential purpose. The advantage of HDPE tanks are because it is light in weight, hence, uh, handling is easy, its, uh, cost is less, its, uh, maintenance cost is less, और it is easy to clean the tank. जो HDPE tank है, जो प्लास्टिक टैंक जिसको बोलते हैं, तो वो भी टाइप है एक, उसको भी बहुत ज़्यादा यूज करते हैं। उसके बाद ESR वही है, तो इतना ही टाइप है, बहुत ज़्यादा इसको डिटेल्स में जाने की ज़रूरत नहीं है एलिवेटेड Reservoir के बारे में। अगला है, अ, सेक्शन पंप। पंप के बारे में बहुत ज़्यादा डिटेल्स में यहाँ पे बुक में दिया गया है, आप शेयर कर दोगे, लेकिन मैं बहुत ज़्यादा डिटेल्स में नहीं जा रहा हूँ। बस पंप का यूज़ ये है कि जैसे टैंक स्टोरेज टैंक है तो उसमें वाटर को फिल करने के लिए, एलिवेटेड टैंक है तो चलो वाटर को वहाँ ग्रेविटी फ्लो के कारण चला जा रहा है, बट अगर हमें पंपिंग की ज़रूरत है तो वहाँ फिर पंप की ज़रूरत होगी कि डिस्ट्रीब्यूशन पहुँचा सके वाटर को पूरे हर आदमी तक, हर एरिया तक वाटर का डिस्ट्रीब्यूशन हो सके। तो एक लाइन हम देख लेते हैं इसका definition. It is defined as the hydraulic machine which converts the mechanical energy in the form of pressure energy. The mechanical energy is delivered to the pump by electric motor. Due to the mechanical action, the pump creates a partial vacuum at inlet which permits atmospheric pressure to force the, the fluid into the pump through the inlet pipe. The pump then pushes the fluid into the hydraulic system. A pump may be submerged in the fluid or placed in external to the fluid. The hydraulic pump performs the following function: fluid lifting, fluid circulating और fluid extraction. और तो ये पंप का डेफिनेशन था जो कि एक मैकेनिकल एनर्जी को प्रेशर एनर्जी में कन्वर्ट कर देता है, और ये प्रेशर के साथ इतना ज़्यादा प्रेशर क्रिएट करता है कि जिससे कि पंप जो इनलेट पाइप है वाटर को सक कर सके और वो फिर डिलीवर कर सके।
क्लासिफिकेशन कौन कौन से होते हैं? तो पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट पंप होते हैं, रोटर डायनेमिक पंप होते हैं। क्लासिफिकेशन और पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट पंप का भी दो तरह का क्लासिफिकेशन है, रिसिप्रोटिंग पंप और रोटेटिंग पंप, रोटरी पंप। और क्लासिफिकेशन ऑफ रोटोडायनेमिक पंप का क्या क्या है? Centrifugal pump, axial flow pump और मेथड फ्लो पंप। तो यहाँ पे मैं बहुत ज़्यादा डिटेल्स में ना जाके यहाँ पे आपको एक इसका पेज शेयर कर दे रहा हूँ, आप इसका ले सकते हो स्क्रीनशॉट। तो बहुत ज़्यादा दिया गया है इस बुक में, तो उतना करने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको पंप के बारे में जानना चाहिए कि कौन-कौन सा पंप यूज़ होता है। नेक्स्ट टाइप है वाल्व, जो हम अगले सेक्शन में करेंगे, अगले वीडियो में करेंगे। तो यहीं पे मैं अपना वीडियो ऑफ करता हूँ। Thank you, जय हिंद।